गोभी से तो बहुत सारी टेस्टी रेसिपियाँ आपने बनाई होगी, लेकिन आज जिस तरह से मैं गोभी की ये स्टफ्ड वाली पराठा बनाऊँगी, ऐसे अगर बनाएँगे तो सब उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे। तो यहाँ पे मैंने ये जो गोभी ली है, इसका पहले ये सारे पत्ते को निकाल के हटा देंगे। ये पत्ता समेत गोभी अगर आप खरीदेंगे तो इसे आप कई दिनों तक स्टोर करके रख पाएँगे। और अभी इसके ये सारे फूल को काट के अलग कर लेंगे। गोभी के अंदर कई बार कीड़ा वगैरह भी रहता है तो ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में अगर काट के लेंगे तो आसानी से उसे आप निकाल पाएँगे। और पत्ता डंठल हटा के ये फूल करीबन 300 ग्राम होगा। तो ये सारे फूल को इस बोल में डाल के इसमें डालेंगे गर्म पानी और एक छोटी चम्मच नमक। सारे फूल डूब जाए, इतना पानी हमें यहाँ पे डालनी है। इससे गोभी थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाएगा और ये गोभी खाने से बहुत लोगों की जो पेट का प्रॉब्लम होता है, वो भी नहीं होगा। तो अभी इसे ढक के 15-20 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे और तब तक इस बोल में लेंगे दो कप गेहूँ का आटा और साथ में एक छोटी चम्मच नमक डाल के अच्छे से मिला लूँगी। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका सॉफ्ट सा डो बना लूँगी। स्टफिंग वाले पराठे के लिए डो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। आटे में अगर लचक रहेगा तो स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगा और पराठा फटेगा भी नहीं। तो आटा गूंथते वक्त ये चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखना और आटे को ऐसे थोड़ा मसल मसल के भी गूंथना है, इससे आटा पानी भी ज़्यादा सोख करेगा और डो बहुत ही नरम सा बनेगा। मतलब जैसे अभी हम पराठे के लिए चाहते हैं। तो अभी इसमें एक चम्मच के करीब तेल डाल के डो को थोड़ा सा चिकना कर लूँगी। इसे रेस्ट होने के बाद भी ऊपर की परतें इसके सूखेगा भी नहीं। तो देखिए, ये आटा कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है और इसे अभी ढक के कुछ देर रेस्ट होने देंगे और तब तक गोभी को छान लेंगे। तो अभी इस पानी को छान के गोभी को इस छलनी में रखेंगे और कुछ देर इसे पंखे के नीचे रख के ठंडा कर लेंगे। और तब तक ये मैंने एक गाजर को अच्छे से धोकर लिया है और इसे इस बड़े छेद वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लूँगी। गोभी के पराठे की स्टफिंग में थोड़ा सा ऐसे गाजर को घिस के डालेंगे तो इसका जो मिठास है वो पराठे में बहुत अच्छा लगता है। और अब ये गोभी भी ठंडा हो चुका है तो इसे भी ग्रेट कर लेंगे। तो सिर्फ़ ये फूल को ही ग्रेट करेंगे, ये डंठल को नहीं। लेकिन इसे आप अच्छे से बॉईल करके फिर इसका पकौड़ा भी बना सकते हैं या फिर भाजी में भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच अजवाइन को हाथों से ऐसे क्रश करके डालूँगी। और साथ में दो कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और थोड़ी सी धनिया पत्ती। अब पहले इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिला लूँगी। इसे बहुत ज़्यादा मसलना नहीं है, बस हल्के हाथों से पहले मिला लूँगी। तो नमक पड़ते ही गोभी और गाजर में से थोड़ी बहुत पानी रिलीज़ करेगा। तो स्टफिंग में थोड़ा बाइंडिंग रहे, इसीलिए अभी इसमें डालूँगी चार बड़ी चम्मच बेसन और अच्छे से इसे मिला दूँगी। ये बेसन कच्चा नहीं है, इसे मैंने लो फ्लेम पर थोड़ा सा भून के लिया है और इससे पराठे का टेस्ट भी काफ़ी बढ़िया आएगा। तो ये स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। देखिए, ये बिल्कुल ऐसे खिला खिला सा ही बनेगा। और इधर डो भी अब अच्छे से सेट हो चुका है। तो अभी थोड़ा सा सूखा आटा हाथों में लगा के इस डो को एक बार मसल लेंगे। इससे डो बिल्कुल स्मूथ बन जाएगा। और अभी इससे एक बड़ा सा लोई भी तोड़ लूँगी। ये लगभग दो रोटी के लोई जितना होगा। तो अभी इसे अच्छे से गोल करेंगे और सरफेस के ऊपर रख के थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क के बेल लेंगे। इस रोटी को अभी मैं बहुत ही पतला सा बेल के बड़ा करूँगी। तो सूखे आटे से बेलेंगे तो इसे आप बहुत ही पतला सा बेल पाएँगे। तेल से बेलने जाएँगे तो इसे पतला बेल नहीं पाएँगे क्योंकि डो को मैंने बहुत ही सॉफ्ट तैयार की है। ये देखिए कितनी पतली रोटी बेली है मैंने। अब इस रोटी के बीच में ये दो तीन चम्मच स्टफिंग रखेंगे और बीच में ही थोड़ा सा फैला देंगे। चारों तरफ़ थोड़ा सा जगह छोड़ देंगे और इसके ऊपर में थोड़ी सी गरम मसाला और थोड़ी सी अमचूर पाउडर स्प्रिंकल कर देंगे। आप चाहे तो स्टफिंग बनाते वक्त ही इन दोनों मसाले को ऐड कर सकते हैं, लेकिन अलग से स्प्रिंकल करेंगे तो इसका फ्लेवर और टेस्ट दोनों ही काफ़ी बढ़िया आएगा। और इसे आप फोल्ड करेंगे। तो पहले दोनों तरफ़ को ऐसे फोल्ड करके अंदर जो एयर है उसे निकाल देंगे और इसे थोड़ा चिपका भी देंगे और फिर ऊपर नीचे भी फोल्ड करके अच्छे से सील कर देंगे। तो यहाँ पे सील करने के लिए पानी वगैरह ज़रूरत नहीं होगी, ये ऐसे ही अच्छे से सील हो जाएगा। अब इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क के पलट देंगे और हल्के हाथों से थोड़ा सा बेल लेंगे। अभी इसमें प्रेशर बिल्कुल भी डालना नहीं है और बहुत बड़ा भी करना नहीं है। थोड़ा सा बेल लेंगे तो जो सील मैंने की है वो अच्छे से लॉक हो जाएगा और स्टफिंग भी थोड़ा बहुत फैल जाएगा। ये देखिए। और अब ये जॉइंट वाली पार्ट को नीचे रख के इसे पैन में डाल देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर इसे पहले नीचे से सेक लेंगे और एक दो मिनट बाद इसे पलट देंगे और इस तरफ़ से भी और दो मिनट सेक लेंगे। और अब ऊपर से थोड़ा सा तेल ब्रश कर लेंगे और इसे पलट के दूसरे साइड में भी थोड़ा सा तेल ब्रश करेंगे। ऐसे ब्रश करने से बहुत ही कम तेल में ये पराठा सीख जाएगा और टेस्ट भी बहुत बढ़िया बनेगा। तो अभी इसे ऐसे थोड़ा दबा दबा के और पलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे। इससे दोनों साइड की लेयर में एक बहुत ही बढ़िया सा क्रंच आएगा और अंदर की स्टफिंग भी अच्छे से कुक हो जाएगा। तो ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट ये पराठे खाने में इतना बढ़िया लगेगा कि आप मार्केट वाले पराठा भी भूल जाएँगे। बस साथ में हो सके तो थोड़ी सी फेटी हुई दही या फिर अचार ले लेना, फिर आपको बिल्कुल ढाबे वाली फीलिंग ही घर बैठे मिल जाएगा। और देखिए ये पराठा कहीं से भी फटा नहीं है और कितने बढ़िया से फूल रहा है।
तो ये पराठे को मैंने बहुत अच्छे से सेक ली है और दोनों साइड में देखिए कितना बढ़िया सा स्पॉट आया है। तो अभी इसे निकाल लेंगे। अगर आपको स्टफिंग भर के पराठे बेलने में कोई भी दिक्कत होती है तो पराठे को आप ऐसे फोल्ड करके एक बार बनाकर देखिए, ये फटेगा भी नहीं और अंदर देखिए स्टफिंग कितने अच्छे से फैला हुआ है। तो दोस्तों ये गोभी वाली पराठे की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताना। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।